साध संगत जी प्यार से कहना Dhan nirankar ji. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पर। आज फिर मैं आपके लिए एक बहुत ही खूबसूरत साखी लेकर आई हूँ, तो चलिए आज की साखी सुनते हैं। साध संगत जी, एक दंपत्ति के तीन बेटे और एक बेटी थी। बड़ा और छोटा बेटा उनका पढ़ने में बहुत होशियार थे। चारों बच्चों के माँ बाप उनसे बहुत प्यार करते थे, मगर उनके माँ बाप अपने मंझले बेटे से थोड़ा परेशान रहते थे। अब उस दंपत्ति का बड़ा बेटा पढ़ लिख कर डॉक्टर बन गया और छोटा भी पढ़ लिख कर इंजीनियर बन गया, मगर उनका मंझला बेटा गंवार बनकर ही रह गया। बड़े और छोटे दोनों बेटों ने अपनी शादी अपनी अपनी मर्जी से की थी। अब उनकी बेटी की शादी भी बहुत अच्छे घराने में हुई थी। अब उस दंपत्ति के मंझले बेटे को कोई भी लड़की नहीं मिल रही थी। उनके माँ-बाप भी बहुत परेशान थे। जब भी उस दंपत्ति की लड़की अपने मायके आती थी तो सबसे पहले वो अपने छोटे भाई और फिर बड़े भाई से मिलती थी, मगर वो अपने मंझले भाई से कम ही मिलती थी, क्योंकि उसका मंझला भाई ना तो उसे कुछ दे सकता था और ना ही वो जल्दी से उसे घर पर मिलता था। वैसे वो उसका मंझला भाई दिहाड़ी मजदूरी करता था, वो बेचारा पढ़ नहीं सका था तो उसे नौकरी कौन देता। साध संगत जी, अब मंझले बेटे की शादी किए बिना उसके पिता की मृत्यु हो गई। अब उसकी माँ ने सोचा कि अब बंटवारे की बात अगर चलेगी तो इसकी भी शादी कर देनी चाहिए। इसीलिए उसकी माँ ने अपनी ही गांव की एक सीधी साधी लड़की से मंझले बेटे की शादी करवा दी। अब शादी होते ही ना जाने क्या हुआ कि मंझला बेटा बड़ी लगन से काम करने लगा। उसके दोस्त जब उसे बुलाते थे तो वो मंझला अपने दोस्तों से कहता था कि नहीं, अभी मेरे पास समय नहीं है, मुझे काम पर जाना है। उसके दोस्त अक्सर उसे चिढ़ाते थे कि तू तो शादी करने के बाद जैसे अपनी बीवी का गुलाम ही हो गया। लेकिन वो अपने दोस्तों से कहता था कि नहीं, ऐसी कोई बात नहीं, पहले मैं एक अकेला पेट था तो अपने हिस्से की रोटी मैं कमा ही लेता था, और अब मेरे घर में भी दो इंसान हैं। कल कल मुझे भी अपने कल की अब चिंता होने लगी है। साध संगत जी, मंझला बेटा अपने दोस्तों से कहता था कि मेरे घर वाले मुझे अगर नालायक कहेंगे तो मेरे लिए ये चलता है, अगर मेरी पत्नी मुझे कभी नालायक कहेगी तो ये मुझसे बर्दाश्त नहीं होगा। साध संगत जी, वो अपने दोस्तों से कहता था कि जो मेरी पत्नी है उसके घर वालों ने भी तो मुझ पर भरोसा करके ही अपनी बेटी की शादी मुझसे करवाई है, फिर मैं उनका भरोसा कैसे तोड़ सकता हूँ।
साध संगत जी, बच्चों को स्कूल और कॉलेज से डिग्री तो मिलती है, लेकिन संस्कार बच्चों को अपने माता पिता से ही मिलते हैं। इधर उसके घर पर उसका बड़ा और छोटा भाई और उनकी पत्नियां मिलकर आपस में सभी फैसला करते हैं कि जायदाद का बंटवारा किया जाए, क्योंकि वो बड़ा और छोटा बेटा सोचते हैं कि हम दोनों तो लाखों में कमाते हैं, मगर मंझला ना के बराबर कमाता है, तो ऐसे काम नहीं चलेगा। उन बच्चों की माँ के लाख मना करने के बाद भी वो बड़ा और छोटा बेटा बंटवारे की जिद पर अड़े रहते हैं। साध संगत जी, अब जिस दिन बंटवारे की तारीख तय होती है उस दिन उन तीनों भाइयों की बहन भी घर पर आ जाती है। अब जब बहन भी घर पर आ जाती है, मगर वो मंझला जो बेटा होता है वो अपना काम करने काम के लिए निकल जाता है। उसके दोनों भाई उसको पकड़कर जब घर में लाते हैं तो वो उसे बोलते हैं कि आज तू काम पर मत जा, आज हमें बंटवारा करना है, अभी वकील आएगा तो हम सबको भी तेरे साइन की, तेरे हस्ताक्षर की ज़रूरत पड़ेगी। साध संगत जी, अपने भाइयों की बात पर वो मंझला बेटा कहता है कि तुम लोग बंटवारा कर लो और मेरे हिस्से में जो भी होगा मुझे दे देना, मैं शाम को आकर अपना बड़ा सा अंगूठा पेपर पर चिपका दूंगा, क्योंकि हस्ताक्षर करने मुझे नहीं आते। साध संगत जी, अब अपने मंझले भाई की बात सुनकर बहन कहती है कि अरे बेवकूफ़, तू गंवार का गंवार ही रहेगा, तेरी किस्मत अच्छी है कि तुझे इतने अच्छे भाई मिले हैं। अब उस मंझले की माँ भी रोक कर उसे कहती है कि आज तू काम पर मत जा, लेकिन वो मंझला इस बात को नहीं मानता और वो काम पर चला जाता है। अब घर का बंटवारा हो जाता है। बंटवारे में कुल दस बीघा ज़मीन में दोनों भाई पाँच पाँच बीघा अपने लिए रख लेते हैं और मंझले के लिए पुश्तैनी घर छोड़ देते हैं। अब शाम को जब मंझले को आकर पता लगता है कि उसके हिस्से में पुश्तैनी घर आया है और उसके दोनों भाइयों ने पाँच पाँच बीघा ज़मीन रख ली है, तभी वो ज़ोर से चिल्लाता है कि अच्छा, ये कैसा बंटवारा हुआ, हमारी बहन का हिस्सा कौन सा है। जब उस मंझले की बात सुनकर उसके दोनों भाई कहते हैं और बड़ी ज़ोर से हंसते हैं कि अरे मूर्ख, बंटवारा भाइयों में होता है, बहनों के हिस्से में तो केवल मायका ही होता है। तब मंझला कहता है कि अच्छा, शायद पढ़ा लिखा ना होना भी मूर्खता ही है। ठीक है, आप दोनों ऐसा करो कि मेरे हिस्से की जो भी कुछ बना है, जो मेरे हिस्से की वसीयत है, वो मेरी बहन के नाम पर कर दो।
दोनों भाई हैरान होकर बोलते हैं कि फिर तुझे क्या मिलेगा। मंझला अपनी माँ की तरफ देखकर मुस्कुराता है और कहता है कि मेरे हिस्से में मेरी माँ है ना। और फिर वो मंझला अपनी पत्नी की ओर देखकर बोलता है कि क्या मैंने सही कहा ना। अब उस मंझले की पत्नी भी अपनी सास से गले लगकर कहती है कि इससे बड़ी वसीयत मेरे लिए क्या होगी कि मुझे माँ जैसी सास मिली और इतना ख्याल रखने वाला पति मिला है। साध संगत जी, बस मंझले के यही शब्द थे जिसने बंटवारे को सन्नाटे में बदल दिया। अब वो बहन जो अपने मंझले भाई को बात बात पर अपमानित करती थी और हर बार उसे गवार कहती थी, वो बहन दौड़कर अपने गवार भाई से गले लगकर रोते हुए कहती है कि मुझे माफ़ कर दो क्योंकि मैं तुम्हें समझ नहीं पाई। अब मंझला भाई अपनी बहन से कहता है कि इस घर में तेरा भी उतना ही अधिकार है जितना हम सबका। साध संगत जी, मंझला भाई अपनी बहन से कहता है कि इस दुनिया में बहुओं को जलाने की हिम्मत किसी में भी नहीं होती, मगर फिर भी बहुएं जलाई जाती हैं क्योंकि शादी के बाद हर भाई हर बाप अपनी बेटियों को पराया समझने लगते हैं। मगर मेरे लिए तुम सबसे अजीज़ हो, चाहे तुम मेरे पास रहो या दूर। अब मंझला सभी से घर में ये भी कहता है कि मैंने अपने लिए माँ का चुनाव इसीलिए किया ताकि तुम सब मुझे हमेशा याद कर सको, क्योंकि बंटवारा होने के बाद ही तुम सभी भी माँ को मिलने आओगे ही, और अगर तुम माँ को मिलोगे तो मुझे भी लगेगा कि मेरा सारा परिवार अब भी मेरे साथ है। माँ के साथ मैं तुम्हारी यादों को भी अपने पास रख रहा हूँ। साध संगत जी, अब अपने मंझले भाई की बात सुनकर दोनों भाई दौड़कर मंझले से गले मिलकर रोते हैं और कहते हैं कि आज तो तूने सचमुच एक पढ़े लिखे जैसी बात की है। साध संगत जी, सबकी आंखों में आंसू थे और फिर सभी फिर से साथ रहने लगते हैं। साध संगत जी, स्कूल और कॉलेजेस में नौकरी के लिए डिग्री तो मिलती है, लेकिन संस्कार संस्कार इंसान को अपने घर से ही मिलते हैं, अपने माता पिता से ही मिलते हैं। इसीलिए माता पिता को चाहिए कि वो अपने बच्चों को हमेशा साथ रहने की शिक्षा ज़रूर दें। फिर मुलाकात होगी आपसे किसी नई साखी के साथ। अगर ये साखी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। साध संगत जी प्यार से कहना, Dhan nirankar ji.